नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, PSMPG college, geography department Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel learn geography with Prem में। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने बायोम की बात की थी। उसमें हमने देखा था बायोम को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं और बायोम के प्रकार कितने हैं, जिसमें हमने तीन पार्ट्स यानी कि तीन वीडियो बनाकर उसे हमने समाप्त किया है। ठीक है दोस्तों, आज हम एक नए टॉपिक की शुरुआत करते हैं जिसका नाम है विश्व के प्रमुख जंतु भौगोलिक प्रदेश यानी zoo geographical regions in the world. ठीक है दोस्तों, इस वीडियो से संबंधित जो Pdf है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा उसका लिंक, जहां से डाउनलोड करके आरा-, आप आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जंतु जगत क्या होता है, ये एनिमल किंगडम। आ, इस शब्द से आपको पता चल रहा है कि जाहिर सी बात है कि पूरे विश्व में जंतुओं की बात हो-, होगी यहाँ पर, कि जंतुओं का किस क्षेत्र में क्या साम्राज्य है या कौन से क्षेत्र में क्या उनसे जंतु पाए जाते हैं। ठीक है, देखते हैं अवधारणा ज-, यानी कि जंतु जगत की जो अवधारणा है, जंतु के भौगोलिक अध्ययन को जंतु Geography कहते हैं, यानी कि जंतु कहते हैं, जंतु भूगोल कहते हैं, यानी Zoo geography कहते हैं, जिसके अंतर्गत प्राणियों के वितरण तथा उनके ऐतिहासिक विकास का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, किन चीज़ों का अध्ययन किया जाता है? वितरण का और उनके ऐतिहासिक विकास का। और जहाँ तक, अ, जानकारी है तो कहीं कह सकते हैं कि भूगोल में भौगोलिक तत्वों के उनके वितरण और उनके ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में ही अध्ययन किया जाता है, यानी भूगोल स्पेशियल और कोरोलॉजिकल साइंस होती है। ठीक है, या टेम्पोरल साइंस होती है। इसके लिए किसी भी प्रदेश के सभी प्राणियों की पहचान तथा निर्धारण, उनके वर्गीकरण, उनके वितरण प्रतिरूप का अध्ययन किया जाता है। पौधों तथा प्राणियों में सर्वाधिक अंतर स्थिरता तथा गतिशीलता से संबंधित है। यानी अगर आप प्राणियों और पौधों में अंतर स्थापित करना चाहेंगे तो दो फैक्ट आपको लेने पड़ेंगे, स्थिरता और उनकी गतिशीलता। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। पौधे स्थिर होते हैं, कुछ जलीय पौधे जो तैरने वाले होते हैं कुछ सीमा तक गतिशील होते हैं, अन्यथा पौधे आपके स्थिर ही होते हैं। जबकि जंतु स्थलीय हो चाहे जलीय हो, दोनों गतिशील होते हैं। कहने का मतलब है कि जो पेड़ पौधे होते हैं वो एक स्थान पर ही हमेशा बने रहते हैं और जो जंतु होते हैं वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर हमेशा गति करते रहते हैं, यानी कि उनमें गतिशीलता का गुण पाया जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। अधिकांश पौधे स्वपोषित यानी ऑटोट्रॉफ्स तथा प्राथमिक उत्पादक होते हैं, जबकि सभी जंतु उपभोक्ता यानी कंज्यूमर्स होते हैं।
ये कंज्यूमर जो उपभोक्ता होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी। ठीक है दोस्तों, ये हमने चर्चा पिछले वीडियो में भी इनके बारे में हम कर चुके हैं, जब पर्यावरण के हम जैविक और अजैविक घटकों के बारे में अध्ययन कर रहे थे तब हमने देखा था इसे। आगे देख लेते हैं, जंतुओं को निम्न विशेषताओं के आधार पर उन्हें पादपों से अलग किया जा सकता है। यानी कुछ विशेषताएं ऐसी हैं जो जंतुओं को पौधों से अलग करती हैं। देखते हैं वो कौन-कौन सी विशेषताएं हैं। जंतुओं का उपापचय यानी कि मेटाबॉलिज्म प्रकाश संश्लेषी यानी फोटोसिंथेसिस नहीं होता, यानी कि जंतु जो है वो प्रकाश संश्लेषण क्रिया नहीं करते, अर्थात जंतु प्रकाश संश्लेषण विधि से भोजन नहीं बनाते, अपितु प्रकाश संश्लेषी पादपों यानी शाकाहारी प्राणी तथा शाकाहारी जंतु पर मांसाहारी जंतु अपने आहार के लिए निर्भर होते हैं। यानी कि जो पादप होते हैं वो प्रकाश संश्लेषण क्रिया विधि से अपना भोजन बनाते हैं और उनके ऊपर जो शाकाहारी प्राणी हैं ये शाकाहारी जंतु हैं वो निर्भर होते हैं। और शाका शाकाहारी जंतुओं पर कौन निर्भर होते हैं? तो मांसाहारी निर्भर होते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं, जंतुओं में अत्यधिक गतिशीलता होती है। ठीक है, प्रत्येक जंतु के जीवन का पूर्ण चक्र यानी कंप्लीट लाइफ साइकिल होता है तथा उसका निश्चित समय में सुनिश्चित वयस्क या प्रौढ़ रूप में होता है। कहने का मतलब है कि जो जंतु होता है उनका एक पूर्ण साइकिल होता है, यानी उनका जन्म होना, उनका बड़े होना, वृद्ध होना और मर जाना उनका एक साइकिल होता है। ठीक है, जंतुओं में बृहद कोशिका धनी यानी सेल वैकोल्स अर्थात कोशिका में रिक्त स्थान तथा कठोर कोशिका दीवार का अभाव होता है। यानी जंतुओं की जो बृहद कोशिका होती है उसमें कोशिका में रिक्त स्थान नहीं होता और कोट, कठोर कोशिका दीवार का भी अभाव होता है, जबकि ये चीज़ें जंतुओं में, पौधों में पाई जाती हैं। जंतुओं में बाह्य उद्दीपन यानी एक्सटर्नल स्टिमुलस के प्रति त्वरित प्रतिक्रियात्मकता यानी रैपिड रिस्पॉन्स रिस्पॉन्सिवनेस होती है, अर्थात जंतु बाह्य उत्तेजक क्रियाओं के प्रति अत्यधिक संवेदनशील होते हैं। कहने का मतलब है कि जो जंतु होते हैं वो तुरंत क्रिया करते हैं, आपने अगर कुछ किया तो जंतु उसका तुरंत रिस्पॉन्स करते हैं। ठीक है, अब हम देख लेते हैं विश्व के प्रमुख प्रदेशों को। विश्व के जो प्रमुख आपके जंतु प्रदेश हैं उनको देख लेते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आपके कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो खासकर Geography से संबंधित कंपटीशन एग्जाम होता है आपका, तो इसे आप अपने माइंड में अच्छे से रखिएगा। ठीक है, विश्व को जंतु प्रदेशों में विभाजित करने का प्रथम सफल प्रयास ए आर वैलास ने 1876 में किया था। ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछता, पूछा जाता है कि विश्व के जंतु प्रदेशों को सर्वप्रथम किसने विभाजित किया था, तो ए आर वैलास ने 1876 में किया था। ठीक है, आगे देखते हैं, इसके बाद पीजे डार्लिंगटन उन्नीस सौ सत्तावन, एस सी केनिट उन्नीस सौ इकसठ, डब्ल्यू जॉर्ज उन्नीस सौ बासठ, डी लैटिन उन्नीस सौ सड़सठ, डब्ल्यू टी नेल एम ने एम ने डी एफ उदयवर्डी उन्नीस सौ उनहत्तर, जे लिलिस उन्नीस सौ चौहत्तर में विश्व के को प्राणी प्रदेशों में विभक्त किया, परंतु आज भी वैलेस का विभाजन ही सर्वाधिक मान्य होता है। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। तो अब देख लेते हैं कि वैलास महोदय ने क्या, वैलास महोदय ने कितने भागों में बांटा था इसे। तो उन्होंने विश्व को छह प्रमुख प्राणी प्रदेशों में विभाजित किया, यानी कि zoo geographical regions में विभाजित किया। वो कौन-कौन से थे? पूरा आर्कटिक प्रदेश यानी पैलियो आर्कटिक रीजन, नूतन आर्कटिक यानी नियरेटिक रीजन, प्राच्य प्रदेश यानी ओरिएंटल रीजन, इथियोपियन प्रदेश यानी इथियोपियन रीजन, ऑस्ट्रेलियन प्रदेश यानी ऑस्ट्रेलियन रीजन, नवा नवा नवायनवृत्तीय प्रदेश यानी नियो ट्रॉपिकल रीजन। ठीक है दोस्तों, तो ये उन्होंने छह प्रदेशों में विभाजित किया था। आ, इस डायग्राम में भी आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से प्रदेश थे। ये नियो आर्कटिक प्रदेश है, ये पैलियो आर्कटिक प्रदेश है, नियो ट्रॉपिकल प्रदेश, यूथोपियन प्रदेश, ऑस्ट्रेलियन प्रदेश और ओरिएंटल प्रदेश। ठीक है दोस्तों, तो ये छह प्रमुख प्रदेश थे उनके। डायग्राम में आप याद रखेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएंगे। ठीक है, आगे देखते हैं। इस मैप में भी जियो zoo geographical regions को दिखाने की कोशिश की गई है। ये आपका नियो आर्कटिक है, पैलियो आर्कटिक, ठीक है, ये ओरिएंटल है, ये आपका एफ्रोट्रॉपिकल यानी कि इथोपियन है, ये नियो ट्रॉपिकल ये है, ऑस्ट्रेलियन आपका ये है। ठीक है दोस्तों, तो ये छह प्रमुख प्रदेश थे। अब हम इसे एक एक करके अध्ययन इनका कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, ये डायग्राम वही पुराना वाला है, तो अब हम एक एक करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम पूरा आर्कटिक प्रदेश की। इसमें आपको याद ये रखना है कि कौन सा प्रदेश किस क्षेत्र में पड़ता है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, तो पूरा आर्कटिक प्रदेश के अंतर्गत यूरोप तथा मध्य व उत्तरी एशिया को शामिल किया जाता है। ठीक है, यूरोप को और मध्य और उत्तरी एशिया को। इसमें 28 रीढ़ वाले परिवार आते हैं। ठीक है, रीढ़ वाले परिवार आते हैं। इस प्रदेश की प्रमुख प्राणियां रूसी कस्तूरी बिज्जू, यूरेशिया का डोर्म डोरमाइक, रूम सागरीय क्षेत्र का mole, rats, saiga and chiru antelope एक प्रकार का हिरन होता है, एसेंटोस, क्रोकोडाइल व लिजार्ड आदि प्रमुख हैं। ये इतने प्रकार के जीव पाए जाते हैं। ठीक है, इस प्रदेश में रेप्टाइल्स की संख्या बहुत कम है, यानी रेंगने वाले जीवों की संख्या बहुत कम है। वनस्पति के आधार पर इस प्रदेश को पुनः पाँच उप प्रदेशों में विभाजित किया गया है, ठीक है। किसके आधार पर? वनस्पति के आधार पर। कौन कौन से हैं? टुंड्रा प्रदेश, ठीक है, इसमें कौन कौन से जीव आते हैं? Caribou, lemming, musk ox, Arctic hare, wolf, Arctic fox, polar bear आदि आते हैं। कोणधारी वन प्रदेश जिसमें मूस, म्यूल, डियर, लिनेक्स आदि प्रमुख आते हैं। शीतोष्ण कटिबंधीय घास प्रदेश जिसमें saiga, wild ass, horse, camel, zebra, hamster, jackal प्रमुख जंतु आते हैं। इसके बाद है पतझड़ वन प्रदेश जिसमें raccoons, opossum, red fox, black bear आदि प्रमुख आते हैं। इसके बाद आपका मरु प्रदेश, यानी कि जो डेजर्ट होता है वो आपका प्रदेश होता है, ठीक है। इसमें कौन कौन है? Lizard, snakes, zebra, hamster, hedgehog, rat, कोटेन, कोटोन, कोटेन ठीक है, ये प्रमुख प्रदेश हैं। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि उष्ण प्रदेश या मरुस्थलीय प्रदेश का मतलब ये नहीं होता कि रेत ही रेत होती, जो बर्फ़ वाला एरिया भी होता है वो भी आपका मरुस्थलीय प्रदेश ही होता है। मरुस्थल का मतलब है जहाँ पे चरम जलवायु पाई जाती है। चरम जलवायु का मतलब या तो ठंडी बहुत अधिक होगी या तो गर्मी बहुत अधिक होगी, वो आपका मरुस्थलीय प्रदेश होता है, ठीक है। पूरा आर्कटिक प्रदेश में समस्त रीढ़ वाले प्राणियों के 136 परिवार पाए जाते हैं। स्तनधारियों के एक सौ सौ वंश हैं, यानी कि जिनेरा हैं, तथा पक्षियों के एक सौ चौहत्तर अंश वंश पाए जाते हैं। यानी एक तरफ रीढ़ वाले, दूसरी तरफ स्तनधारी। रीढ़ वाले कितने? 136 परिवार, स्तनधारी 100 वंश और पक्षी एक सौ चौहत्तर वंश पाए जाते हैं, ठीक है। इनके अलावा रीढ़ वाले इनके अलावा रीढ़ वाले व स्तनधारी तथा पक्षियों के क्रमशः तीन विचित्र परिवार, पैंतीस विचित्र परिवार वंश तथा संतावन विचित्र परिवार पाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका अगला प्रदेश है नूतन आर्कटिक प्रदेश, नियरेटिक रीजन, ठीक है। इस प्रदेश के अंतर्गत उत्तरी अमेरिका व ग्रीनलैंड को शामिल किया जाता है। इनका, इन प्रदेशों का क्षेत्र ही आपको याद रखना है, इसलिए आप एटलस लेकर के बैठिए और हाईलाइट करते रहिए। एटलस से जब आप पढ़ते हैं तो आपके माइंड में ज़्यादा समय तक चीज़ें याद होती हैं, ठीक है। पूरा आर्कटिक तथा नूतन आर्कटिक प्रदेशों में पर्याप्त समानता पाई जाती है, ठीक है। आगे देखते हैं, टर्सरी तथा प्लिस्टोसीन युग में ये दोनों प्रदेश बेरिंग जलडमरू मध्य के स्थल सेतु द्वारा संबंधित थे, जिस कारण दोनों क्षेत्रों में प्राणियों का विचरण एक दूसरे क्षेत्र में संभव हुआ है, ठीक है। आपका दोस्तों ये होमवर्क रहेगा कि बेरिंग जलडमरू मध्य किन दो किन दो महासागरों को जोड़ता है तथा किन दो महाद्वीपों को अलग करता है, इसे आप देख लीजिएगा। परिणामस्वरूप प्रजातियों में पर्याप्त मिश्रण हुआ है, ठीक है।
यथा अमेरिका और यूरोपीय बाइसन्स यानी जंगली भैंसा आपस में लैंगिक संपर्क द्वारा प्रजनन करते हैं। दोनों प्रदेशों में शालमन तथा ड्राउट पाई जाती है, ठीक है। इस प्रदेश में कुछ विशिष्ट प्रकार के प्राणी पाए जाते हैं, जैसे pocket gophers, pocket mice, prong goose, wild wild turkeys आदि। इसमें रेप्टाइल्स भी भारी तादाद में पाए जाते हैं, जबकि हमने पिछले में देखा था कि जो रेप्टाइल्स थे वो कम संख्या में पाए जाते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। इस प्रदेश में संपूर्ण री, रीढ़ वाले जो 122 परिवार हैं, पिछले में 136 परिवार थे, जिनमें से 12 परिवार अद्वितीय यानी यूनिक हैं। स्तनधारी प्राणियों में एक चौहत्तर वंश हैं, ठीक है, जिसमें 24 अद्वितीय हैं तथा पक्षियों के एक सौ उनहत्तर वंश हैं, जिनमें बावन अद्वितीय हैं, ठीक है। इनको अगर आप तुलना करके देखते चलेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएंगे। इस प्रदेश को भी पांच उपविभागों में बांटा गया है, ठीक है, जिस प्रकार पिछले वाले को बांटा गया था, और वनस्पति के आधार पर इनको भी है। टुंड्रा प्रदेश, इसमें caribou, musk ox, lemming, Arctic hare, wolf, Arctic fox, polar bear. शीतोष्ण कटिबंधीय कोणधारी वन बायोम में moose, mule deer, wolverine, lynx आदि। शीतोष्ण कटिबंधीय घास प्रदेश, पिछला वन प्रदेश था, ये घास प्रदेश है। इसमें bison, prong horn, jack rabbit, prairie dog, gopher, fox, coyote पाए जाते हैं। पतझड़ वन वन प्रदेश में raccoon, opossum, red fox, black bear, ठीक है। मरु प्रदेश में कौन है? Lizard, snakes, kangaroo, zebra, hamster, hedgehog, rat, cottontail आदि पाए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। <clears throat> अगला प्रदेश है आपका <clears throat> प्राच्य प्रदेश यानी ओरिएंटल रीजन। इसके अंतर्गत मुख्य भारत, भारत, ठीक है, मुख्य भारत का दक्षिणी क्षेत्र और दक्षिण पूर्वी एशिया को शामिल किया जाता है, यानी कि दक्षिणी एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया को इसमें शामिल किया जाता है ओरिएंटल प्रदेश में। दोस्तों जहाँ पर अपने देश का नाम इंटर कर जाता है तो ये समझ लीजिए वो आपका महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। इसलिए आपको, आपसे पूछा जा सकता है कि भारत किस प्रदेश में आता है, तो आपका आंसर होगा प्राच्य प्रदेश यानी ओरिएंटल प्रदेश में, ठीक है। हिमालय पर्वत, तिब्बत का पठार, चीन के पर्वतीय भाग, प्राच्य प्रदेश तथा पूरा आर्कटिक प्रदेश के मध्य संक्रमण मंडल यानी ट्रांजिशन जोन का निर्माण करते हैं। इनकी लोकेशन आप एटलस पे देखते चलिए, <clears throat> ठीक है। इस तरह इस प्रदेश तथा ऑस्ट्रेलियाई प्रदेश के मध्य पूर्वी द्वीप समूह संक्रमण मंडल का निर्माण करता है। कहने का मतलब है कि जो आपका ओरिएंटल प्रदेश है और जो ऑस्ट्रेलियाई प्रदेश है उनके मध्य जो दक्षिण पूर्वी एशिया है वो संक्रमण मंडल का काम करता है, ठीक है।
इस समस्त प्रदेश, ये जो समस्त प्रदेश है उष्णकटिबंधीय प्रदेश है, ठीक है, अतः इसका संबंध इथोपियन प्रदेश से हो जाता है, ठीक है। सभी प्रकार के रीढ़ वाले प्राणियों में, प्राणियों के एक सौ चौंसठ परिवार, जिसमें बत्तीस, बारह, सॉरी, बारह अद्वितीय, स्तनधारी प्राणियों के एक सौ अठारह वंश, जिसमें पचपन अद्वितीय, तथा पक्षियों के तीन सौ चालीस वंश, जिसमें एक सौ पैंसठ यूनिक पाए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप देख रहे होंगे कि प्रदेश, प्रत्येक प्रदेश में आपको चार पांच चीज़ें बतानी है, उनकी लोकेशन बता देनी है कि इनमें कौन-कौन से देश शामिल हैं, ठीक है। इसके बाद आपको रीढ़ वाले प्राणियों को बताना है, इसके बाद आपको स्तनधारी प्राणियों को बताना है, इसके बाद पक्षियों के आपको वंश बताने हैं, और इसके बाद आपको कुछ जानवरों के नाम भी बताने हैं, जैसे भारतीय हाथी, गैंडा, हिरन की कई प्रजातियां, antelopes, please pheasants, tiger, lizards, snakes, gibbon, monkeys, sun bear, porcupine आदि प्रमुख रूप से पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर प्राणी पाए जाते हैं। इसके अलावा ट्री श्रेव्स, गिबन, ओरैंगटन्स, टैप, टैपीस विशिष्ट प्राणी पाए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। आगे देखते हैं इथोपियन प्रदेश। इसके अंतर्गत सहारा के दक्षिण का समस्त अफ्रीकी भाग तथा सुदूर दक्षिण पूर्व अरेबिया सम्मिलित किया जाता है, ठीक है। सहारा मरुस्थल को छोड़कर इसके जो दक्षिणी अफ्रीका भाग है पूरा सम्मिलित है और दक्षिण पूर्व अरेबिया को भी शामिल किया जाता है, यानी कि जो अरब प्रायद्वीप है आपका इसी के अंतर्गत आता है। लोकेशन आप देख लीजिएगा एटलस पर, ठीक है। <clears throat> इस प्रदेश में अन्य प्रदेशों की तुलना में प्राणियों में सर्वाधिक विविधता पाई जाती है। ये क्वेश्चन आपसे सीधा सीधा पूछा जा सकता है कि सर्वाधिक प्राणियों में विविधता कहाँ पर पाई जाती है, किस प्रदेश में, तो इथोपियन प्रदेश में पाई जाती है, ठीक है। यद्यपि इसमें मोल, बेव्स, बियर, कैमल की पूर्णतः अनुपस्थिति है, ठीक है। यहाँ पर पाए जाने वाले सभी प्रकार के रीढ़ वाले जंतुओं का, जंतुओं में एक सौ चौहत्तर परिवार, जिसमें बाईस आपके यूनिक हैं। स्तनधारी जंतुओं में एक सौ चालीस, एक सौ चालीस वंश, जिसमें नब्बे यूनिक हैं। पक्षियों के दो सौ चौंसठ वंश, जिसमें एक सौ उन्यासी यूनिक हैं, ठीक है दोस्तों। इस प्रदेश को भी पुनः तीन उप प्रदेशों में विभाजित किया जाता है। कौन कौन से उप प्रदेश हैं? <clears throat> पहला है आपका मरु प्रदेश, जिसमें आपके spring, springbok, porcupine, zebra, rock, hyrax प्रमुख प्रजातियां हैं। सवाना प्रदेश, जिसमें zebra, eland, gemsbok, hartebeest, gnu, Giraffe, elephant, ostrich, lion, cheetah प्रमुख रूप से पाए जाते हैं। इसके बाद है आपका उष्णकटिबंधीय वन प्रदेश, <clears throat> जिसमें okapi, gorilla, chimpanzee, monkey, forest, elephants प्रमुख प्राणी हैं। इसके अलावा हिप्पोपोटामस, अर्डवर्क, ऑस्ट्रिच तथा रोडेंट्स एवं कीट भक्षी इंसेक्टिवर्स की कुछ खास प्रजातियाँ मात्र इथियोपियन प्रदेश में ही पाई जाती हैं। ठीक है दोस्तों, <clears throat> इसके बाद अगला है आपका पांचवा ऑस्ट्रेलियन प्रदेश, ऑस्ट्रेलियन रीजन। इसके अंतर्गत ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप व दक्षिण पूर्व एशिया तथा ऑस्ट्रेलिया के मध्य के कुछ द्वीपों जैसे new New Guinea, New Guinea, Solomon, Samoa आदि को सम्मिलित किया जाता है। इन प्रदेशों की आपको लोकेशन ही याद रखनी है कि कौन सा प्रदेश में कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं। क्वेश्चन आपके यहीं से बनते हैं। इस प्रदेश में गर्भ में बच्चों को आहार प्रदान करने वाले स्तनधारी जंतु कम ही पाए जाते हैं, यानी ऐसे जंतु नहीं पाए जाते जो गर्भ में बच्चों को अपना आहार देते हैं। ठीक है, तो पाए कौन से जाते हैं? अपने उदर के बाएँ भाग में थैली धारण करने वाले जंतु, जैसे आपका कंगारू। ठीक है, कंगारू को आपने देखा होगा कि उसके बाएँ भाग में एक थैली होती है जहाँ पर वो बच्चों को रखते हैं। ठीक है, <clears throat> ये अपने बच्चों को रखकर चलते हैं। इस प्रदेश के विशिष्ट प्राणी हैं, यानी कंगारू, यानी कह सकते हैं कि ऐसे प्राणी जो अपने बाएँ भाग में थैली बनाकर अपने बच्चों को रखते हैं, कुछ विशिष्ट प्राणी यहाँ पर पाए जाते हैं। इस प्रदेश में सभी प्रकार के रीढ़ वाले जंतुओं के 141 परिवार, 44 यूनिक हैं। स्तनधारी जंतुओं के एक बहत्तर वंश और पक्षियों के दो सौ अंठानवे वंश पाए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, इस प्रदेश को भी पुनः तीन उपप्रदेशों में विभाजित किया जाता है। मरु प्रदेश, जिसमें आपके marsupial, mole, zebra, parakeet, lizard आदि प्रमुख जंतु हैं। सवाना प्रदेश, जिसमें emu, red kangaroo, bandicoot, wombat, कोक्टो, कोकैटो, पैरट आदि प्रमुख जंतु पाए जाते हैं। इसके अलावा उष्णकटिबंधीय वन प्रदेश, जिसमें tree, musk, kangaroos, wallaby, koala, opossum, cassowary आदि प्रमुख जंतु पाए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आपका लास्ट है नया नवा नवायनवर्तीय प्रदेश, यानी नियो ट्रॉपिकल रीजन। इसके अंतर्गत दक्षिण अमेरिका को सम्मिलित किया जाता है, जो उष्णकटिबंधीय पर्यावरण वाला है, यानी इसमें केवल दक्षिण अमेरिका को सम्मिलित किया जाता है। ठीक है दोस्तों, इस प्रदेश में स्तनधारी जंतुओं के सर्वाधिक एकांतिक, जो अन्यत्र नहीं पाए जाते, एकांतिक का मतलब है जो अन्यत्र कहीं नहीं पाए जाते, के परिवार पाए जाते हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि सर्वाधिक स्तनधारी जंतु कहाँ पाए जाते हैं, तो नियो ट्रॉपिकल रीजन्स में पाए जाते हैं। और सबसे ज़्यादा प्राणी कहाँ पे पाए जाते हैं, तो इथोपियन प्रदेश में। ठीक है, मर्सुपाइल्स के बत्तीस परिवार जो ऑस्ट्रेलिया के मार्सुपाइल्स से सर्वथा भिन्न हैं, तथा बंदर, पक्षी, तीक्ष्णदंती जंतुओं के कई विशिष्ट परिवार तथा वंश मात्र यहीं पर पाए जाते हैं। ठीक है, इस प्रदेश में समस्त रीढ़ वाले जंतुओं के एक सौ अड़सठ परिवार, जिसमें चवालीस यूनिक हैं, स्तनधारी जंतुओं के 130 वंश, जिसमें 103 यूनिक हैं, तथा पक्षियों के छह सौ तिरासी वंश, जिसमें <coughs> जिसमें पाँच सौ छिहत्तर यूनिक हैं <coughs> पाए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, <coughs> इस प्रदेश को पुनः तीन उपविभागों में या उप प्रदेशों में विभाजित किया जाता है। शीतोष्ण कटिबंधीय घास प्रदेश, जिसमें <coughs> गुआनको, रिया, विस्काशा, कैबी, फॉक्स, शंख आदि प्रमुख जंतु हैं। मरु प्रदेश, जिसमें गुआनको, रिया, अर्मा अर्माडिलो, वल्चर, वल्चर मतलब गिद्ध आदि प्रमुख जंतु हैं। आयनवर्ती आयनवृत्तीय वन प्रदेश, जिसमें आपके प्रमुख रूप से monkey, kinkajou, pygmy, anteater, sloth, tree snakes, parrot, humming humming bird आदि प्रमुख रूप से पाए जाते हैं। आपसे दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि विश्व का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है, तो आपका हमिंग बर्ड है। ठीक है, और हमिंग बर्ड पाया किस प्रदेश में जाया पाया जा रहा है? आपका नियो ट्रॉपिकल रीजन्स में पाया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये रहे आपके zoogeographical regions, जिसमें हमने पादप और जंतुओं को अलग करने वाले प्रदेशों के बारे में चर्चा की है। ठीक है दोस्तों, एक बार हम डायग्राम को और देख लेते हैं कि कौन सा प्रदेश कहाँ पर है। तो ये आपका न्यू आर्कटिक है, ये पैलियो आर्कटिक है, ये नियो ट्रॉपिकल है, यहाँ पे इथोपियन प्रदेश है, ओरिएंटल प्रदेश है जिसमें आपका भारत भी आता है, और आपका ये ऑस्ट्रेलियन प्रदेश है। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो में हमने हमने बात की ए आर वैलास महोदय अठारह सौ छिहत्तर में किए गए छः विश्व के प्रमुख प्राणी प्रदेशों के बारे में हमने चर्चा की, जिसमें एक एक करके हमने काफ़ी डिटेल से चर्चा की है। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो से संबंधित जो Pdf है आपका, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका उसको लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप हमेशा मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। धन्यवाद। जय हिंद मित्रों।